हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए देखते हैं किस प्रकार से अप्लाई करना है और बिल्कुल फ्री में अप्लाई करना है। कोई बिल्कुल जेन्युइन तरीका है, कोई फ्रॉड नहीं, बिल्कुल फ्री में, एक पैसा किसी को नहीं देना, एक पैसा भी खर्च नहीं करना है, एक पैसा किसी के लिए खर्च नहीं करना है, बिल्कुल फ्री में अप्लाई करना है, बिल्कुल जेन्युइन तरीका है, किसी प्रकार की फ्रॉड नहीं है। मैं आपको करके दिखाता हूँ आपके सामने, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा और बिल्कुल एक भी स्टेप मिस न करिएगा, बिल, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखिएगा किस प्रकार से किस प्रकार से मैं कर रहा हूँ, शुरू से अंत तक देखें। अगर नहीं हुआ तो आप बताएं, मैं आपके सामने करके दिखाता हूँ किस प्रकार बिल्कुल से फ्री में करना है और आप भी करेंगे वैसे बिल्कुल फ्री में करेंगे। देखते हैं, सबसे पहले मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक डाला हूँ, उस लिंक को क्लिक करेंगे तो यहाँ पहुँच गए, पहुँच जाएंगे। अथवा वहाँ यहाँ क्लिक न करके U P P R P B, ये U P P R P B dot G O V dot in search करेंगे गूगल पर तो भी डायरेक्ट ये पेज खुल जाएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती का ऑफिशियल पेज खुल जाएगा और ऑफिशियल पेज पर जाएंगे। यहाँ पर, यहाँ पर अप्लाई online दिखा रहा है आपको, यहाँ अप्लाई online दिखा रहा है, अप्लाई online पर क्लिक करेंगे ऐसे और अप्लाई online पर क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल जाएगा आपको आवेदन करने के लिए। आवेदन करने के लिए पेज खुल जाएगा आपको। इसमें आवेदक का पहला नाम फिल करना है। पहला नाम का मतलब कि, और इसमें अंतिम टाइटल, इसमें जैसे किसी का नाम है रमेश राज, इस प्रकार से ये नाम बिल्कुल काल्पनिक है, किसी से संबंध नहीं है इस इन नामों का। तो अगर किसी का नाम रमेश राज है तो रमेश इसमें, राज इसमें, इस प्रकार से फिल किया जाएगा। तो इसमें पहला नाम फिल करेंगे, इसमें अंतिम नाम यानी कि टाइटल फिल करेंगे और टाइट नाम और टाइटल दोनों मिलाकर इसमें फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ अपनी फिल करेंगे, जन्म तिथि है यानी कि डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। यहाँ पर पिता का नाम टाइटल सहित फिल करेंगे और माता का नाम ये भी टाइटल सहित। टाइटल सहित का मतलब कि आपके हाई स्कूल के मार्कशीट में जिस प्रकार से लिखा हुआ है उसी प्रकार से फिल करेंगे। यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मतलब अपना जेंडर, आप मेल हैं अथवा फीमेल हैं। यहाँ पर mobile number, mobile number select करेंगे तो आप मोबाइल नंबर सेलेक्ट करेंगे, मोबाइल नंबर ओटीपी जाएगा, इसलिए आप वही मोबाइल नंबर सेलेक्ट करेंगे जो आपके पास उस समय अवेलेबल हो। मोबाइल नंबर की पुष्टि करेंगे, यानी कि यही मोबाइल नंबर दोबारा इसमें फिल करेंगे, यही मोबाइल नंबर दोबारा फिल करेंगे, इससे पुष्टि हो जाएगी मोबाइल नंबर कंफर्म करने के लिए। उसके बाद आधार नंबर, यहाँ पर आप अपना आधार नंबर आप चाहें तो सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे तो नहीं सेलेक्ट कर सकते क्योंकि स्टार्ट नहीं है ये दस नंबर कॉलम, तो कंपलसरी नहीं है। उसके बाद है ईमेल आईडी, एक वैलिड ईमेल आईडी, एक वैलिड ईमेल आईडी इसमें सेलेक्ट करेंगे क्योंकि ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा भविष्य के लिए, अभी फिलहाल केवल मोबाइल पर जाएगा, लेकिन वैलिड उसी में ईमेल आईडी को यहाँ भी कंफर्म करने के लिए डालेंगे ताकि ईमेल आईडी कंफर्म हो पाए। उसके बाद अपनी राष्ट्रीयता, यहाँ पर भारतीय एक ही निकलेगा, केवल भारतीय निकलेगा। इस प्रकार से आप सिलेक्ट करेंगे तो केवल इंडियन ही आएगा और इंडियन ही सिलेक्ट करना पड़ेगा आपको। इसको मैं फिल करके दिखाता हूँ। ये मैंने फिल किया, आप इस प्रकार से देख सकते हैं, ये मैंने सब फिल कर दिया है। तो ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, किसी का किसी से कोई संबंध इसका है नहीं इन नामों से। ये तो मेरा मोबाइल नंबर है, ये आप देख सकते हैं मेरा ही मोबाइल नंबर है, इस पर आप कंटेक्ट भी कर सकते हैं, अथवा ये ईमेल आईडी मेरा ही है, बाकी किसी चीज़ से किसी का कोई संबंध है नहीं। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, अगले स्टेप में अन्य सूचना, अदर इन्फॉर्मेशन आएगा। अदर में क्या आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं? अगर हैं तो यस करें और नहीं है तो नो करें। नो करेंगे तो आप पूछेगा आप उत्तर प्रदेश का नहीं है तो किस प्रदेश से हैं, तो यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा किस प्रदेश से हैं। उसके बाद श्रेणी में जनरल ही सिलेक्ट कर पाएंगे, केवल अगर अलग अलग स्टेट से हैं तो। अभी फिलहाल मैं यस करता हूँ कि हाँ हम उत्तर प्रदेश के निवासी हैं। उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप पूछा जाएगा कि क्या S C S T O B C W S के लिए आयु में छूट लेना चाहते हैं। अगर चाहते हैं आयु में छूट लेना तो यस कर दें यहाँ पर, नहीं चाहते हैं तो नो कर दें। और नो करेंगे तो यहाँ पर आपसे सीधा जनरल ले लिया जाएगा और यस करेंगे तो आप यस कर सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद मूल निवास प्रमाण पत्र निर्गत करने वाला, आपका मूल निवास प्रमाण पत्र बनवाए हैं तो किसने निर्गत, निर्गत किया है, यहाँ सेलेक्ट करेंगे डीएम, एडीएम, एसडीएम या तहसीलदार। तो सामान्यतः तहसीलदार निर्गत करता है, बाकी अपने स्तर से देख सकते हैं। मूल निवास प्रमाण पत्र निर्गत करने की तिथि क्या है, किस तिथि, तिथि को निर्गत हुआ है, तो तिथि बता दें कि 1 अप्रैल 2023 से बाद की बा-, बाद का होना चाहिए। तो हम इसी प्रकार से जुलाई डाल देते हैं, 1 जुलाई डाल देते हैं, 1 दिसंबर डाल देते हैं। उसके बाद मूल निवास प्रमाण पत्र क्रम संख्या, सीरियल नंबर डालेंगे। मूल निवास प्रमाण पत्र का सीरियल नंबर कितना है, तो जो कुछ भी आपके प्रमाण पत्र में है वो वहाँ से देख के डाल देंगे। उसके बाद गृह जनपद, आप किस जनपद से हैं, आप गृह जनपद अपना डाल देंगे, जैसे मैंने आगरा डाल दिया है। उसके बाद श्रेणी सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर श्रेणी में जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, क्या है, तो जो है वो सिलेक्ट कर दीजिए। मैंने ओबीसी सेलेक्ट कर दिया है, मैंने ओबीसी। उसके बाद ओबीसी सेलेक्ट कर दिया आपने, तो उसके बाद पूछेगा कि श्रेणी प्रमाण पत्र ओबीसी यानी कि जाति प्रमाण पत्र बनवाए है ना, अगर बनवाए हैं तो किसने जारी किया है। फिर वही बात, DM, ADM, SDM, city magistrate या तहसीलदार, तो तहसीलदार सामान्यतः जारी करता है, बाकी अपने स्तर से देख सकते हैं आप इसको। श्रेणी प्रमाण निर्गत करने की तारीख क्या है, किस तारीख को निर्गत हुआ है, तो उस पर तारीख लिखा हुआ, आपके प्रमाण पत्र पर तारीख लिखा होगा, वहां से देख सकते हैं। मैं 1 दिसंबर डाल दे रहा हूँ। श्रेणी प्रमाण पत्र का क्रम संख्या, उस पर सीरियल नंबर यानी कि सर्टिफिकेट नंबर उस पर लिखा होगा, तो वहां से आप सर्टिफिकेट नंबर डाल देंगे। मैं कुछ भी डाल दे रहा हूँ।
और श्रेणी आवेदन संख्या, श्रेणी की आवेदन संख्या किस प्रकार से होगा? आवेदन संख्या, उसमें दो चीज़ें होती है, एक प्रमाण पत्र संख्या होती है, एक आवेदन संख्या होती है। सीधा सीधा आपके सर्टिफिकेट पर लिखा होगा ऊपर, प्रमाण पत्र संख्या, आवेदन संख्या अलग अलग होता है। आवेदन संख्या यहाँ डालेंगे, प्रमाण पत्र संख्या यहाँ डालेंगे। मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ। और एक चीज़ याद करेंगे, आवेदन संख्या बड़ा होता है, प्रमाण पत्र संख्या थोड़ा छोटा होता है, क्योंकि कई आवेदन निरस्त भी होते हैं ना। उसके बाद क्या आप स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं? अगर हाँ तो यहाँ पर यस करिए, अगर नो तो कोई बात नहीं, नो तो नो करेंगे। अगर यस करेंगे तो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, पूछेगा कि अगर आप आश्रित हैं तो श्रेणी प्रमाण पत्र, आपका श्रेणी प्रमाण पत्र किसने निर्गत किया है? श्रेणी प्रमाण पत्र इधर गया। श्रेणी प्रमाण पत्र किसने स्वतंत्रता सेनानी आश्रित प्रमाण पत्र किसने निर्गत किया है, कौन सा अधिकारी? तो यहाँ से अधिकारी सेलेक्ट करेंगे, डीएम डीएम देता है। तो इसलिए स्वतंत्रता सेनानी आश्रित प्रमाण पत्र निर्गत करने की तिथि कब, किस डेट को निर्गत हुआ है, तो यहाँ पर डेट डाल देंगे, जो भी डेट होगा। उसके बाद स्वतंत्रता सेनानी आश्रित प्रमाण पत्र क्रम संख्या, उसका सीरियल नंबर इसमें फिल कर देंगे, जो भी सीरियल नंबर होगा। तो अभी फिलहाल हम इसको नो करते हैं। उसके बाद क्या आप उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के कर्मचारी हैं और आपके पास आवश्यक प्रमाण पत्र है? अगर किसी सरकारी ऑफिस में कोई भी सरकारी कर्मचारी अगर आप हैं तो यहाँ पर यस करें अथवा नो करें। यस करेंगे तो आपसे क्वेश्चन कुछ पूछा जाएगा कि प्रमाण पत्र जारी करने वाला अधिकारी किसने प्रमाण पत्र आपको जारी किया है कि उत्तर प्रदेश सरकारी कर्मचारी हैं, तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट कर सकते हैं या हेड ऑफ ऑफिस कर सकते हैं। उसके बाद अनापत्ति प्रमाण पत्र यानी कि परमिशन कब लिया है आपने, किस डेट को परमिशन लिया है, उस डेट यहाँ पर फिल कर देंगे, आपको परमिशन लेना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ अगर नहीं है तो यहाँ पर नो कर दीजिए, मैं फिलहाल नो कर दे रहा हूँ। क्या आपने होमगार्ड्स में न्यूनतम तीन वर्ष की सेवा की है? अगर न्यूनतम तीन वर्ष की सेवा की है तो यहाँ से यस करिए। यस करेंगे तो पूछा जाएगा कि होमगार्ड का प्रमाण पत्र किसने जारी किया है, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। होमगार्ड्स अनुभव प्रमाण पत्र निर्गत करने की तिथि किस तिथि को जारी हुआ है, और उसके बाद होमगार्ड्स प्रमाण पत्र क्रम संख्या का सीरियल नंबर यहाँ पर फिल कर देंगे। अभी फिलहाल मैं इसको भी नो कर दे रहा हूँ। उसके बाद क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं? अगर सैनिक हैं तो यस करिए, और जो ही यस करेंगे तो आपसे पूछा जाएगा कि किसने जारी किया है, वो किस डेट को जारी किया है और उसका सीरियल नंबर क्या है। वही तीन बातें मैं फिलहाल नो कर देना हूँ इसको। उसके बाद आपसे अगला पूछा जाएगा शैक्षणिक योग्यता, एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा। तो हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों को पूछा जाएगा, दोनों का बोर्ड का नाम डालेंगे, यानी कि जिस बोर्ड से आप पढ़े, जैसे Uttar Pradesh board of high school and intermediate education, ये उत्तर प्रदेश बोर्ड का नाम है, तो यहाँ पर डालेंगे। उत्तीर्ण करने का महीना तथा वर्ष, किस महीने में और किस वर्ष में वो आपने उत्तीर्ण किया है, आपके मार्कशीट पर, आपके सर्टिफिकेट पर लिखा होगा, डेट भी लिखा होगा, लेकिन डेट यहाँ नहीं डालना है। जैसे यहाँ पर मैं डाल देता हूँ यूपी बोर्ड।
आप यूपी बोर्ड सिर्फ नहीं डालेंगे, पूरा डालेंगे Uttar Pradesh board of high school and intermediate education इतना डालेंगे। आपके सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा होगा ऐसे गोल में बड़ा सा, या जिस भी बोर्ड से पढ़े हैं वहाँ डालेंगे। उत्तीर्ण करने का वर्ष मान लीजिए कि हमने डाल दिया 2019 में और जून जून 2019 डाल दिया। आप अपने सर्टिफिकेट पर देख सकते हैं किस डेट किस डेट में और किस ईयर में पास किए हैं। उसके परिणाम की स्थिति आप पास ही सिलेक्ट करना पड़ेगा, एक ही ऑप्शन आएगा पास, तो पास ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। अनुक्रमांक हाई स्कूल का रोल नंबर डालेंगे इसमें, और उसके बाद आप प्रमाण पत्र क्रम संख्या या अंक पत्र अंक पत्र क्रमांक, यानी कि मार्कशीट, अगर आपका हाई स्कूल में मार्कशीट अलग है और सर्टिफिकेट अलग है तो दोनों में से किसी एक का संख्या डाल सकते हैं, यानी कि सर्टिफिकेट नंबर भी डाल सकते हैं अथवा मार्कशीट नंबर भी डाल सकते हैं, कोई एक डाल सकते हैं, अथवा एक ही में है तब तो कोई पूछना ही नहीं है, वहीं उठा कर डाल दीजिए, सर्टिफिकेट और मार्कशीट एक ही में है तो, तो यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद इसी प्रकार से इंटरमीडिएट के लिए भी, इंटरमीडिएट में जिस बोर्ड से पढ़े हैं, जैसे Uttar Pradesh board of high school and intermediate education, मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ यूपी बोर्ड, पूरा डालना होगा आपको, मैंने पहले ही बोल दिया। उसके बाद यहाँ उत्तीर्ण करने का वर्ष, जैसे मान लीजिए 2021 में किसी ने उत्तीर्ण किया है और जून में, जून 2021 मैंने डाल दिया। आप अपने सर्टिफिकेट पर देख लेंगे। परिणाम की स्थिति पास ही डालना होगा, मैंने बताया पेंडिंग नहीं चलेगा। रोल नंबर डालेंगे, इंटरमीडिएट का रोल नंबर क्या है वो यहाँ से डाल देंगे। उसके बाद वही बात इंटरमीडिएट में भी, अगर आपका सर्टिफिकेट अलग है, मार्कशीट अलग है, तो किसी एक का ये सीरियल नंबर इस पर डाल दीजिए, प्रमाण पत्र संख्या इस पर डाल दीजिए। अगर एक ही में है तो, तो कोई पूछना ही नहीं है, एक ही में है तो यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट आएंगे, और नेक्स्ट आएंगे तो आपसे पूछा जाएगा अधिमानी अर्हताएं। अधिमानी अर्हताएं में क्या आपने डोएक अथवा नाइलिट से कंप्यूटर में ओ लेवल किया है? अगर किया है, कंप्यूटर में ओ लेवल किया है, अगर किया है तो यस कर दें। जो ही यस करेंगे आपसे पूछा जाएगा कि प्रमाण पत्र निर्गत कर किसने किया है, अथॉरिटी का नाम पूछा जाएगा किसने, उस पर लिखा होगा आपके सर्टिफिकेट पर, वहीं इस पर लिख देंगे। प्रमाण पत्र निर्गत करने की तिथि, किस तिथि को आपका प्रमाण पत्र निर्गत हुआ है, यहाँ उसमें फिल कर देंगे, उस पर लिखा होगा प्रमाण पत्र निर्गत करने की तिथि आपका सर्टिफिकेट पर लिखा होगा। प्रमाण पत्र संख्या, प्रमाण पत्र का सीरियल नंबर भी लिखा होगा उस पर, तो अभी फिल कर देंगे। अभी फिलहाल मैं इसको नो कर दे रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट होगा, क्या आपने दो साल की न्यूनतम अवधि के लिए प्रादेशिक सेना में काम किया है? अगर का किया है तो यस करें, और जो ही यस करेंगे वहीं तीन चीज पूछा जाएगी, प्रमाण पत्र किसने जारी किया है, किस डेट को जारी किया है और उसका प्रमाण पत्र संख्या क्या है। वहीं तीन, अभी फिलहाल नो कर दे रहा हूँ मैं।
नेक्स्ट है, क्या आपने राष्ट्रीय कैडेट कोर बी का बी प्रमाण पत्र लिया है, बी, बी प्रमाण पत्र क्या है, तो आप यस करेंगे तो वहीं तीन चीज़ पूछे जाएगी, किसने जारी किया है, किस डेट को जारी किया है और नंबर क्या है। फिलहाल इसको भी नो कर दे रहा हूँ मैं। आगे होगा एड्रेस, एड्रेस मतलब पता, यहाँ पर होगा करेस्पॉन्डिंग एड्रेस, पत्राचार का पता, यानी कि अस्थायी रूप से आप कहाँ रह रहे हैं। और यहाँ होगा परमानेंट एड्रेस, यानी कि परमानेंट अस्थायी पता आपका क्या है। अगर दोनों पता सेम है तो यहाँ पर इसको फिल करने के बाद यहाँ पर क्लिक कर देंगे इस प्रकार से, और दोनों पता अलग अलग है तो इसको अनक्लिक नहीं रहने देंगे, इसमें जहाँ रहते हैं वहाँ का पता, इसमें जो अस्थायी रूप से है उसका उसका पता। ये भरने के लिए यहाँ पर भरेंगे एड्रेस वन में आप गांव में रहते हैं तो गांव का नाम, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस का नाम, और अगर शहर में रहते हैं तो एड्रेस वन में मोहल्ले का नाम और एड्रेस टू, टू में मोहल्ला जो जिस पोस्ट ऑफिस में आता है वहाँ उस मोहल्ले का नाम, अथवा एक ही है तो दोनों में एक ही लिख देंगे। उसके बाद इस शहर, किस शहर में रहते हैं या गांव में रहते हैं, शहर में नहीं रहते हैं तो आसपास का कौन सा शहर आपके आसपास है तो यहाँ फिल कर देंगे। उसके बाद स्टेट फिल कर देंगे, किस स्टेट में रहते हैं, यहाँ से फिल ऑप्शन चूज कर लेंगे, उत्तर प्रदेश अथवा जो कुछ भी स्टेट होगा। उसके बाद पिन कोड यहाँ पर डालेंगे, आपके जहाँ रहते हैं वहाँ का पिन कोड। उसी प्रकार से यहाँ फिल करता है करना है, मैं करके दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर ये फिल कर दिया, एड्रेस फिल कर दिया है, पत्राचार पता आप देख सकते हैं, ये एड्रेस पिन उनको सबकी फिल कर दिया, डिस्ट्रिक्ट विस्ट्रिक्ट सब, एड्रेस स्टेट भी सबके। लेकिन ये सब काल्पनिक पता है, कोई भी वास्तविक पता है नहीं, समझाने के लिए बता रहा हूँ मैं। यहाँ पर मैंने उसी को अस्थायी पता में भी ले लेना है, तो यहाँ पर ट्रिक कर देना है कि अस्थायी पता और अस्थायी पता दोनों सेम है हमारा। उसके बाद आप होम पर नहीं जाएंगे, आप यहाँ जाएंगे प्रीव्यू एंड सबमिट, यहाँ पर आपको दिखाएगा preview and submit primary stage, तो इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करते ही आपको ये भर के आ जाएगा, जो आपने भरा है उसी को दिखाने लगेगा। प्रीव्यू के लिए, प्रीव्यू का मतलब उसी को दिखाना है, तो आपको दिखाने लगेगा। आप यहाँ पर देख लेंगे अपना सब कुछ, देखकर सब कुछ जो है कि आप चेक कर लेंगे कि सही सही भरा है कि नहीं। यहाँ मिला लेंगे एक बार सब कुछ, उसके बाद अदर इन्फॉर्मेशन भी मिला लेंगे एक बार जो आपने भरा है कि सही सही भरा है कि नहीं भरा है। उसके बाद आगे आएंगे, सब कुछ मिलाने के बाद शैक्षणिक योग्यता भी मिला लेंगे कि आपने सही सही भरा है कि नहीं भरा है, जो जो मैंने बताया स्टेप बाय स्टेप जिस प्रकार से बताया उस प्रकार से मिला लेंगे। उसके बाद अधिमानी अर्हताएं, इसको भी मिला लेंगे, ओ लेवल सो लेवल वाला जो था उसको मिला लेंगे। एड्रेस आपने जो भरा है उसको मिला लेंगे कि सही सही यहाँ पर दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है। अगर सब कुछ सही है मिलाने के बाद, अगर सब कुछ सही है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर घोषणा लिखा है नीचे, घोषणा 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 में इस सबको टिक करना पड़ेगा। और इसको टिक करने का मतलब ये है कि आपने सब कुछ पढ़ लिया है, ऊपर का जो अभी मैंने बताया इसको इसको पढ़ लीजिए, मिला लीजिए। तो इसका घोषणा का टिक करने का मतलब है कि आपने मिला लिया, सब कुछ पढ़ लिया है। तो मैं फिलहाल सबको टिक कर दे रहा हूँ।
सबको टिक करने के बाद नीचे कैप्चा लिखा होगा, कैप्चा कोड, और यहाँ पर कैप्चा कोड लिखा होगा और यहाँ पर कैप्चा आपको दिखा रहा है, यहाँ पर दिखा है जी जेड टी थ्री, आप में कुछ और हो सकता है, जरूरी नहीं यही हो। तो इस पर कैप्चा कोड इसमें डालेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे तो नीचे देखेंगे तो नीचे आपको लिखा होगा, एक साइड में लिखा होगा एडिट रिकॉर्ड्स प्रीलिमिनरी स्टेज। अगर जो आप कुछ ने मिलाया है, अगर उसमें कोई गलती समझ में आ रही है तो यहाँ से क्लिक करके एडिट कर सकते हैं, अथवा जो मिलाया है वो सब कुछ सही है तो इसको बॉक्स को क्लिक कर दिया मैंने, यहाँ पर सबमिट नेक्स्ट और ओटीपी एक्टिवेशन पर क्लिक करेंगे, सबमिट नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। बाद जो क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपके खोल के सामने आ जाएगा रजिस्ट्रेशन स्टेटस। इस स्टेटस को लिख लेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर को ये लिख लो, रजिस्ट्रेशन नंबर को इसको लिख लेंगे ग्यारह बाईस ग्यारह सत्तर, ग्यारह बाईस ग्यारह सत्तर जैसे यहाँ पर दिखा रहा है, मैं दिखा दे रहा हूँ इसको, जो यहाँ पर दिखा रहा है ग्यारह बाईस ग्यारह सत्तर, यही रजिस्ट्रेशन नंबर है, इसको लिख लेंगे, इसकी जरूरत पड़ेगी। अगला स्टेज में हम वैली वैलिडेट थ्रू ओटीपी करेंगे। होम पर जाने के लिए क्या है, होम पर यह है कि अगर आप इस इतना भर ले, रजिस्ट्रेशन कर लिए, उसके बाद बाद में करना चाहते हैं तो होम पर जा सकते हैं, अथवा अभी करना चाहते हैं तो करेंगे validate through validate through OTP. तो ये ऑप्शन आपको खुल के मिल, मिल जाएगा। ये ऑप्शन जब खुलेगा तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे ग्यारह बाईस ग्यारह सत्तर, ये रजिस्ट्रेशन नंबर है जो आपने अभी किया है, नोट किया है। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी डालेंगे और यहाँ पर जो है ये कप ये वाला कैप्चा कोड जो है यहाँ पर फिल करेंगे कैप्चा कोड। नेक्स्ट इसके आगे यहाँ से ये खुलेगा रजिस्ट्रेशन नंबर, पंजीकरण संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें फिल फिलअप करेंगे। यहाँ डेट ऑफ बर्थ, जन्म तिथि इसमें डालेंगे, जन्म तिथि। उसके बाद इसमें डालेंगे कैप्चा कोड, इस तीनों में डाल, ये कैप्चा कोड यहीं वाला कैप्चा कोड डालेंगे। उसके बाद डालकर यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अभी इसको मिटा दे रहे हैं और लॉगिन पर क्लिक कर रहे हैं। यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो ये मैसेज आपके सामने आएगा, your registration is activated, you will now be credited to the login page. इस पे ओके पर क्लिक करेंगे, खुलकर इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। आवेदन शुल्क चार सौ रुपये। आपको पे नाउ पर ही क्लिक करना है। अभी पे नाउ पर क्लिक करते हैं। पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का पेमेंट वाला ऑप्शन खुलेगा। आप चाहें तो इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट करने का ऑप्शन खुलेगा आपको, या यूपीआई, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, व्हाट्सएप इत्यादि के माध्यम से पेमेंट करने का ऑप्शन खुलेगा। तो आप जिस माध्यम से पेमेंट करना चाहें उस माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग माध्यम से अथवा यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। और जैसे पेमेंट के पर क्लिक करेंगे, इसी पर क्लिक कर सकते हैं। आर्डर नंबर लिख कर आ जाएगा आपको कि ये आर्डर नंबर, ये आर्डर नंबर को लिख कर ले, लिख कर रख लेंगे, क्योंकि यही आर्डर नंबर काम करेगा जब आपका आपका पेमेंट शो नहीं दिखाएगा, शो नहीं करेगा, तो ये ऑर्डर नंबर काम करेगा। जब आगे बढ़ेंगे उसके बाद पेमेंट कर देंगे, पेमेंट कर देंगे और चार सौ रुपये का पेमेंट आपका कट जाएगा। बाकी जो है कि डेढ़ सौ रुपया, दो सौ रुपया जो भी भरने के लिए, फिलअप करने के लिए लेते हैं, वो बिल्कुल आपका नहीं लगेगा। आप बिल्कुल फ्री में अपने से अप्लाई, online अप्लाई कर पाएंगे, बिल्कुल फ्री में कर पाएंगे, एक पैसा आपको किसी को नहीं देना होगा, बिल्कुल फ्री टू फ्री। तो आपको भी सिर्फ वो जो इसका फीस है चार सौ रुपये सिर्फ वहीं कटेगा, आपका एक पैसा भी नहीं लगेगा। इसमें आगे पेमेंट कर देंगे तो ये ऑप्शन आएगा, ये ऑप्शन आएगा जिसमें डिजी लॉकर के माध्यम से ही अभी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन डिजी लॉकर का अभी तक नहीं खुला। तो आगे क्या होगा, ये फोटोग्राफ है, फोटोग्राफ जो है यहाँ से ब्राउज करके अपलोड कर सकते हैं। फोटोग्राफ का साइज बीस के बी से पचास के बी के बीच होना चाहिए। यहाँ पर हस्ताक्षर है, यहाँ से ब्राउज करके अपलोड कर सकते हैं। हस्ताक्षर का साइज पाँच के बी से बीस के बी के बीच होनी चाहिए। ये हाई स्कूल अथवा दस का यहाँ पर सर्टिफिकेट अपलोड करना है, यहाँ से ब्राउज करके अपलोड करेंगे। इसकी साइज बीस के बी से सौ के बी के बीच होनी चाहिए। और इंटरमीडिएट का यहाँ से अथवा समकक्ष का, जिसकी साइज बीस के बी से सौ के बी के बीच होने चाहिए, यहाँ से ब्राउज करके अपलोड कर सकते हैं, अपलोड करेंगे। उसके बाद जब अपलोड कर लेंगे तो फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर, यहाँ पर final submit and next print application, इस, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का ऑप्शन आपको खुल के देख, देखने को मिल जाएगा, इस प्रकार का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, आप आपका एप्लीकेशन प्रिंट हो जाएगा, pdf फॉर्म में सेव करके रख लेंगे और आपको एक पैसा भी कहीं देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप से सब कुछ कर लेंगे घर बैठे ही। मोबाइल से भी कर सकते हैं, कंप्यूटर से भी कर सकते हैं और बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं।